हेलो, मेरा नाम Suhel Safeda है। Welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एलईडी स्टिक लाइट्स के बारे में और आज हम comparison करने वाले हैं Digitek D S L twenty five W L E D light की Godox L C five hundred R के साथ में, जो कि एक बहुत जानी मानी लाइट है। इस वीडियो को बनाने के मेनली दो रीज़न है, जिसमें सबसे पहला ये है कि Digitek का ये जो पर्टिकुलर मॉडल है ये एग्जैक्टली Godox से इंस्पायर्ड या कॉपीड आप कह सकते हो उस तरीके का है। और दूसरा comparison का रीज़न Godox के साथ इसलिए है क्योंकि Godox L C five hundred R जो है वो एक मेन स्ट्रीम लाइट है, मतलब कि सबसे ज़्यादा लोग उसी को यूज़ कर रहे हैं और उसका जो रिज़ल्ट है उसको बेस में लेकर के हम जो Digitek का लाइट वॉन्ड है उसके साथ कंपेयर करके हमें ये पता चल सकता है कि दोनों में कितना वेरिएशन है, कितनी सिमिलैरिटीज़ है और क्या-क्या चीज़ें आपको मिलने वाली है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ disclaimers है जो आपको देना चाहता हूँ, जिसमें सबसे पहला ये है कि इस वीडियो को Digitek ने या Godox ने किसी भी तरीके से स्पॉन्सर नहीं किया है। इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है Kunj Photo goods ने, जिन्होंने इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे इक्विपमेंट्स प्रोवाइड किए हैं। अगर आप सूरत या सूरत के नज़दीक में कहीं पर रहते हो तो आप डेफिनेटली उनको चेकआउट कर सकते हो। सेकेंडली, वीडियो का फ्लो कुछ इस तरीके से है कि सबसे पहले हम बात करेंगे दोनों लाइट्स की इंडिपेंडेंटली और दोनों लाइट्स में क्या-क्या फिजिकली चीज़ें हैं जो आपके जानने लायक है, उनकी build quality कैसी है, उनके बटन्स कैसे हैं, किस तरीके के फीचर्स इसमें दिए गए हैं, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। और उसके बाद हम बढ़ेंगे टेस्टिंग की ओर। टेस्टिंग में ये डिस्कस करेंगे कि दोनों का पर्टिकुलर मोड्स में पावर किस तरीके से है, इनका Color accuracy कैसा है, उन सब चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। So Godox L C five hundred R जो है उसके साथ में आपको एक ट्रैवल चार्जर दिया जाता है जिससे आप लाइट को चार्ज कर सकते हो, और इसके लिए एक अलग से आपको कैरिंग केस दिया जाता है जिसमें आप लाइट को बहुत ही सिक्योरली रख सकते हो। ये जो आ, केस प्रोवाइड करती है Godox वो बहुत ही टफ और बहुत ही अच्छे मटेरियल से बनाया हुआ है। अगर आप ट्रैवल में इस लाइट को कहीं पर इस बॉक्स के अंदर रख के लेके जाते हो तो आपकी जो लाइट है वो बहुत ही सिक्योर रहेगी। L C five hundred R की अगर मैं build quality की बात करूँ तो ये बहुत ही अच्छी, बहुत ही स्टर्डी और बहुत ही स्ट्रॉन्ग मटेरियल से बनाई हुई है। इवन दो इसका जो पूरा लाइट का मटेरियल है वो कम्प्लीटली प्लास्टिक से बना हुआ है, बट जो इसमें प्लास्टिक यूज़ हुआ है वो बहुत ही अच्छा है। सिर्फ इसके जो Barn doors है वो मेटल के है और बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो कम्प्लीटली प्लास्टिक मेड है। बट इवन दो प्लास्टिक का होने के बावजूद इसका जो प्लास्टिक का क्वालिटी है वो अच्छा होने की वजह से आपको कभी भी ऐसा फील नहीं होगा कि जो लाइट है वो चीप क्वालिटी से बना हुआ है या फिर टूट सकता है। अब फिज़िकल फीचर्स की बात करूँ तो ऊपर की और नीचे की तरफ आपको दोनों जगह पर स्टैंड पे लगाने के लिए जो स्क्रू माउंट दिया होता है वो प्रोवाइड किया गया है। फ्रंट में आपका यहाँ पर छोटा सा एक इंच जितना एलईडी प्रोवाइड किया गया है जिसमें आप आपके सेटिंग्स देख सकते हो, और यहाँ पर आपको सेटिंग्स चेंज करने के लिए और पावर ऑन ऑफ करने के लिए बटन्स दिए हुए हैं। पीछे की तरफ आपको यहाँ पर अगर आप आपका पावर सप्लाई चार्जिंग में लगाना चाहते हो तो यहाँ पर आप उसको इजीली कनेक्ट कर सकते हो। सो Digitek की जो लाइट है उसमें इन द बॉक्स एक तो आपको एलईडी जो है वो मिल जाती है। उसके बाद सेकेंडली आपको कैरी करने के लिए जो पाउच है वैसा कुछ दिया जाता है। आपको एक हार्ड केस जो Godox में आपने देखा वैसा नहीं दिया जाता। ये बेसिकली एक कपड़े का पाउच है जिसमें आपको लाइट को कैरी करना है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत सेफ़ एंड सिक्योर नहीं है। उसके अलावा आपको चार्जिंग के लिए यहाँ पर केबल्स दिए जाते हैं और साथ में एक रिमोट भी दिया जाता है जिसका यूज़ करके आप आपकी जो सेटिंग्स है उसे डायल कर सकते हो। अब इसके फ़िज़िकल फीचर्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर पीछे हीट डेसिपेशन के लिए आपको एक वेंट सा दिया हुआ है जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। यहाँ पर आपको एलईडी बैटरी जो है आपकी वो लगाने के लिए स्पेस दिया हुआ है, जो कि एनपीएफ बैटरी जो कि जनरल एलईडीज़ में लगती है वही बैटरी आप इसमें लगा सकते हो। और इस तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपका Barn डोर है और इसमें जो सारी एलईडीज़ है उनका प्लेसमेंट इसी जगह पर है। आप देख सकते हो कि इसमें जो एलईडीज़ के ऊपर एक डिफ्यूज़न लगाया गया है जिससे जो लाइट है उसका जो कास्टिंग का जो स्टाइल है वो डेफिनेटली उस पर इससे असर पड़ेगा, वो हम टेस्टिंग में देखेंगे। और अगर इस Barn डोर को आप निकालना चाहते हो तो यहाँ से इस स्क्रू को आप लूज़ करके इस Barn डोर को आप इजीली निकाल सकते हो अगर आप इसे यूज़ नहीं करना चाहते तो। उसके अलावा पीछे की तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी जो बटन्स है, जो लेआउट है वो सेम Godox की तरह है। अब इस लेआउट के बारे में मैं एक बार डिस्कशन करना चाहता हूँ। इसका जो लेआउट है वो भी Godox के तरीके से सिमिलर है। इवन जो बटन्स है उनका प्लेसमेंट और एलईडी का प्लेसमेंट भी सेम है। और इसका जो इवन जो मेन्यू है, जो इसमें जो फंक्शंस दिए हुए हैं वो भी Godox की तरीके से सेम है। तो एक बार उसे देखते हैं। Now let me show you कि इन दोनों लाइट्स में जो फंक्शंस है, जो एलईडीज़ है वो कैसी है। फर्स्ट ऑफ ऑल एलईडी आप देखोगे तो सेम साइज़ है दोनों की, अप्रॉक्सीमेटली एक इंच जितनी विड्थ है इसकी। और जो बटन्स है वो भी बहुत ही सिंपल है और इजी टू अंडरस्टैंड है। Godox अगर आपने यूज़ किया हो तो Godox में तो आप इजीली कुछ भी चीज़ें चेंज कर सकते हो। सेम इसमें भी अगर आपको ब्राइटनेस चेंज करनी है तो यहाँ से आपको करनी है, और अगर आपको केल्विन वैल्यू चेंज करनी है तो आप यहाँ से उसको कम कर सकते हो। सेम Godox में भी अगर आपको ब्राइटनेस अगर चेंज करनी है तो यहाँ पे क्लिक करके इसको इजीली आप कर सकते हो। और अगर आपको केल्विन वैल्यू चेंज करनी है तो आप यहाँ से डायरेक्टली केल्विन वैल्यू भी अपनी प्लस माइनस कर सकते हो। अब मुझे Digitek की लाइट में एक चीज़ जो नहीं पसंद आई, जो इरिटेटिंग लगी, वो ये है कि अगर ब्राइटनेस को मैं हंड्रेड तक लेके जाना चाहता हूँ तो मुझे यहाँ पर इसको काफ़ी देर तक प्रेस करके रखना पड़ेगा और काफ़ी लंबा टाइम प्रेस करने के बाद इसकी वैल्यू जो है वो ज़ीरो टू हंड्रेड जाएगी। और let me just show you कि अगर यही चीज़ मैं Godox में करता हूँ तो किस तरीके से होती है। तो एज़ यू कैन सी के Godox में डायरेक्टली अगर मैं इस राउंड को फास्ट घुमाऊँगा तो ये हंड्रेड तक इजीली पहुँच जाएगी। अगर मैं इसके मोड को क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जो आर जी बी मोड है वो ओपन होता है। सेम इसमें भी आर जी बी मोड ओपन होता है। यहाँ से आप इजीली आपका यू और सेचुरेशन जो है वो चेंज कर सकते हो। और सेम इसमें भी यू और सेचुरेशन का दोनों का ऑप्शन दिया है। जो ब्राइटनेस है वो सेम यहाँ पर आप एलईडी का जो पावर है वो प्लस माइनस कर सकते हो। अब चलते हैं नेक्स्ट मोड में जो कि जो स्पेशल इफ़ेक्ट्स वाला जो मोड है, तो दोनों लाइट में जो स्पेशल इफ़ेक्ट्स के जो मोड है अगर आप उसमें देखोगे तो Godox का जो लाइट है वो ऑब्वियसली पुराना है, उसमें Godox ही शायद ऐसा आ, मेरे जानने में जो ब्रांड है जिसने स्पेशल इफ़ेक्ट्स के ऑप्शन दिए थे। अब आप देखोगे तो इवन जो ऑप्शंस है वो भी सेम है, उनका लेआउट भी सेम है और उनका जो सॉर्टिंग होता है वो भी सेम है। आ, जैसे कि आप देख सकते हो टीवी मोड इसमें भी सिक्स पे है, इसमें भी सिक्स पे है। इवन सारी जो चीज़ें हैं, सारे जो स्पेशल इफ़ेक्ट्स है वो सेम नंबरिंग पर है और सेम दोनों में फोर्टीन फोर्टीन मोड्स भी दिए हुए हैं, तो वो भी एग्जैक्टली सेम है। सो, जैसे कि आपने देखा कि इनका जो दोनों का मेन्यू सिस्टम है वो एग्जैक्टली सेम है। इवन जो ऑप्शंस है वो भी इवन ऑप्शंस की जो सॉर्टिंग है उसमें भी कोई वेरिएशन नहीं है। और इसमें जो एफेक्ट्स, जो स्पेशल इफेक्ट्स जो दिए हुए हैं दोनों लाइट में, वो मैंने टेस्ट किए हुए हैं। Godox के जो इफेक्ट्स है वो बहुत ही स्मूथली और बहुत ही अच्छे से वर्क करते हैं। इवन कुछ स्पेशल इफेक्ट्स जैसे कि फायर का इफेक्ट है या फिर एम्बुलेंस है, उनकी जो जो सेटिंग्स है, उनकी जो सेटिंग्स की डायलिंग है वो बहुत ही परफेक्ट और एक्यूरेट है। और मैंने इस लाइट को थोड़े दिन के लिए यूज़ किया और मुझे ये पता चला कि इसमें जो स्पेशल इफेक्ट्स दिए हुए हैं उनकी जो एक्यूरेसी है वो इतनी अच्छी नहीं है। अगर फॉर एग्जांपल अगर आप टीवी मोड में इस लाइट को ऑन करते हो तो टीवी मोड में जो लाइट है उसमें सिर्फ दो ही तरीके की लाइट में इसमें ऑन और ऑफ़ हो रहा है, मतलब कि इसमें जो सेटिंग्स है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है। इवन दो एक अच्छी चीज़ है कि इसमें जो स्पेशल इफेक्ट्स है वो दिए हुए हैं पहले से, अगर आप उसको किसी वे में यूज़ करना चाहते हो तो, बट इसके जो स्पेशल इफेक्ट्स है वो इतने इतने इफेक्टिव और इतने अच्छे से उसकी सेटिंग्स डायल्ड इन नहीं है। तो आई थिंक वो चीज़ तो अगर Digitek एक सॉफ्टवेयर अपडेट से भी चेंज कर सकती है। इवन मुझे जो म्यूज़िक मोड है जिसमें लाइट की तरफ से माइक्रोफोन यूज़ करके जो म्यूज़िक के बीट के हिसाब से लाइट चेंज होती है, उसमें भी कुछ वेरिएशन दोनों के रिजल्ट में मिला है। Godox जो है वो बहुत ही एक्यूरेटली म्यूज़िक को फॉलो करके, बीट को फॉलो करके लाइट को चेंज कर रहा था, और ये जो लाइट है Digitek की वो म्यूज़िक को बहुत ही अच्छे से ट्रैक नहीं कर पा रही थी और उसके जो आउटपुट और जो म्यूज़िक में जो सिमिलरिटीज़ होनी चाहिए Godox की तरीके से, वैसी मुझे देखने को नहीं मिली। तो आई थिंक इफेक्ट इफेक्ट जो इसमें दिए हुए हैं जो Godox से एग्जैक्टली सेम है वो इतने इफेक्टिव नहीं है जितने Godox में है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जो दोनों एलईडीज़ हैं उनमें दोनों के बीच में पावर का क्या वेरिएशन है। अगर कैमरा सेटिंग्स को हम सेम रखते हैं तो दोनों का जो पावर है उसमें क्या वेरिएशन आ रहा है। सो फिफ्टी फाइव हंड्रेड केल्विन में Godox को अगर मैं यूज़ करूँ तो इस तरीके का जो पावर आउटपुट है वो आता है। सेकंड जो इमेज है, अगर Godox की जो फ्लैश है अगर आप उसका फंक्शन बटन पे क्लिक करोगे तो वो हाइपर पावर मोड में चली जाती है, जिसमें एलईडी जो है वो एक्स्ट्रा थोड़ा सा पावर सप्लाई करने की कोशिश करती है। तो ये उसका रिज़ल्ट है। पहले Godox का अगर आप देखोगे तो दोनों में इतना सा वेरिएशन आता है, लेकिन इस टेस्टिंग में हम देखेंगे कि दोनों जो एलईडीज़ है वो बेसिक पावर पे हंड्रेड परसेंट पे किस तरीके का परफॉर्म कर रही है। तो हम इस इमेज को comparison में नहीं लेंगे।
नॉर्मली हंड्रेड परसेंट पर जो Godox का पावर है वो इस तरीके से है और जो Digitek है उसका इस तरीके से पावर आता है। So as you can see power में इतना वेरिएशन आता है। उसके बाद अगर थर्टी टू हंड्रेड केल्विन की मैं बात करूँ तो थर्टी टू हंड्रेड केल्विन पर जो पावर है वो इस तरीके से है। Godox में इस तरीके से आता है आउटपुट थर्टी टू हंड्रेड केल्विन पर और जो Digitek है उसमें इस तरीके से पावर आउटपुट आता है। तो एज यू कैन सी के Digitek में थर्टी टू हंड्रेड केल्विन पर जो पावर आउटपुट है वो Godox से थोड़ा सा कम है। और अगर आप फिफ्टी फाइव हंड्रेड केल्विन पर भी देखोगे तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड केल्विन पर भी सेंटर में जो आउटपुट आ रहा है, जो सेंटर में जो कॉन्सेंट्रेटेड लाइट की अगर मैं बात करूँ तो वो Godox की ज़्यादा है Digitek के comparison में। लेकिन जो स्प्रेड है, लाइट का जो स्प्रेड है वो दोनों में थर्टी टू हंड्रेड केल्विन पर भी और फिफ्टी फाइव हंड्रेड केल्विन पर भी जो स्प्रेड है वो Digitek का ज़्यादा स्मूथ है, बिकॉज उसमें जो डिफ्यूज़र है वो पहले से इनबिल्ट लगाया हुआ है। सो अब देखते हैं कि दोनों जो एलईडीज़ है इनका पावर आउटपुट अगर आरजीबी मोड में चेक किया जाए तो किस तरीके का वेरिएशन, कितना वेरिएशन आ रहा है। जो पहली इमेज है वो Godox की है। Godox में आरजीबी मोड में मैंने इसके रेड लाइट को फायर किया हुआ है। सेम कैमरा सेटिंग्स में आप देखोगे तो जो Digitek है उसका इस तरीके का आउटपुट आ रहा है। अब Digitek और Godox की मैं बात करूँ रेड कलर में तो पावर में बहुत ज़्यादा वेरिएशन आ रहा है, लेकिन सरप्राइजिंगली जब मैंने इसे ब्लू में स्विच किया तब इसका पावर टोटली डिफरेंट आ रहा था। जैसे कि रेड, रेड में अगर इसका पावर इस तरीके का आ रहा है तो सेम कैमरा सेटिंग और सेम आउटपुट सेटिंग में इस तरीके का ब्लू इसमें क्रिएट हो रहा है। अब आ, जब मैं इसे ब्लू में कन्वर्ट कर रहा हूँ तब इसका जो पावर है वो Godox के जितना ही आ रहा है। इस ऐसा क्यों हुआ, इसका क्या रीज़न है ये आ, मुझे नहीं पता, लेकिन ब्लू और रेड अगर आप Digitek का ही कंपेयर करोगे, जैसे ये आप देख रहे हो Digitek का ब्लू और Digitek का जो रेड है इनमें पावर में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन है। इनकी जो ब्राइटनेस या फिर जो लुमिनेंस है उनमें काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन आ रहा है। अब ऐसा क्यों है उसका रीज़न मुझे नहीं पता, लेकिन इस तरीके की इनकन्सिस्टेंसी नहीं आनी चाहिए। अब अगर मैं ब्लू की बात करूं तो ब्लू में Godox में इस तरीके का पावर जनरेट हो रहा है और Digitek में इस तरीके का पावर जनरेट हो रहा है। Godox में और Digitek में ब्लू कलर के अंदर इतना ज़्यादा पावर में वेरिएशन मुझे नहीं लगा। अब बात करते हैं Color accuracy के, इनका Color accuracy किस तरीके से है। तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड केल्विन पर अगर आप देखोगे तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड केल्विन पर जो Godox है उसमें मैंने कैमरा में भी फिफ्टी फाइव हंड्रेड केल्विन किया था और इस फोटो को क्लिक किया है तो उसमें इस तरीके का वाइट, वाइट वॉल के ऊपर वाइट दिख रहा है। सेम अगर आप Digitek का देखोगे तो Digitek में जो वाइट वॉल है वो थोड़ी येलोइश दिख रही है, मतलब कि जो केल्विन वैल्यू है उसमें थोड़ा सा वेरिएशन आ रहा है। अब सेकंड इमेज देखते हैं, थर्टी टू हंड्रेड केल्विन पर अगर आप देखोगे तो थर्टी टू हंड्रेड केल्विन पर Godox में इस तरीके का रिजल्ट आ रहा है और सेम Digitek में थर्टी टू हंड्रेड केल्विन पर इस तरीके का रिजल्ट आपको दिखाई देगा, जिसमें अगेन जो, आ, आ, जो वॉल है वो थोड़ी सी येलोइश दिख रही है।
अब मैं अगर आरजीबी की जो Color accuracy है उसकी बात करूँ तो आरजीबी मोड में अगर आप कलर को टेस्ट करोगे यहाँ पर, यहाँ से अगर मैं कलर पिकर को लेता हूँ और कहीं भी रैंडमली अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आरजीबी की ये जो वैल्यू है इसमें आर जो है वो रेड है और अगर आरजीबी में कलर एक्यूरेट है आपका और रेड को आपने परफेक्टली सेट किया है तो ग्रीन और ब्लू जो है वो एकदम कम या फिर ज़ीरो रहना चाहिए। उससे ये साबित होता है कि ये कलर एक्यूरेट है। ये कोई साइंटिफिक मैटर नहीं है, लेकिन आ, मैं इस तरीके से चेक करता हूँ तो कुछ हद तक जो रिज़ल्ट है वो एक्यूरेटली मुझे मिल जाता है। तो जैसे कि आप रैंडमली अगर कहीं पे क्लिक करोगे तो आपको जो आर का जो वैल्यू है वो ल्यूमिनेंस के हिसाब से प्लस माइनस होता जाएगा, लेकिन जो जी और बी है वो बहुत ही कम है Godox के मामले में। आप देख पा रहे हो कि ग्रीन और ब्लू जो है वो बहुत ही कम दिखाई देगा, आप इरिस्पेक्टिव ऑफ कहाँ पर क्लिक कर रहे हो। अब मैं सेम चीज़ अगर Digitek में टेस्ट करता हूँ तो Digitek में भी आप रिज़ल्ट देख पा रहे हो, Color accuracy Digitek की भी कुछ हद तक अच्छी है इस मामले में। सो अब एक बार ब्लू कलर में किस तरीके का Color accuracy आ रहा है वो चेक करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल Godox में देखते हैं तो जैसे कि मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर रेड जो है वो ज़ीरो होना चाहिए, ग्रीन जो है वो भी ज़ीरो या ज़ीरो के करीब होना चाहिए और जो ब्लू है सिर्फ उसकी वैल्यू यहाँ पर दिखनी चाहिए। तो एज़ यू कैन सी कि Godox में अगर रेड में अगर मैं क्लिक करता हूँ तो जो ग्रीन है उसकी तरफ भी थोड़ा सा कलर जा रहा है, बट वो इतना ज़्यादा नहीं है कि जिससे बहुत ज़्यादा कुछ वेरिएशन आए आपके काम में, बट स्टिल ग्रीन की तरफ थोड़ा सा कलर इसका जाता है। अब चेक करते हैं कि Digitek में किस तरीके का Color accuracy है। तो Digitek में अगर मैं चेक करूं तो अगेन Digitek में जो रेड है वो ज़्यादा आ रहा है, एज यू कैन सी. इसमें ग्रीन बहुत ही कंट्रोल्ड है, लेकिन Digitek का जो ब्लू है वो थोड़ा सा रेड की तरफ जाता है। अब ये जो आपने टेस्ट देखा ये सॉफ्टवेयर से किया है और ये कोई साइंटिफिक टेस्ट नहीं है Color accuracy चेक करने के लिए, लेकिन अगर मैं जस्ट बाय द लुक बात करूं तो रेड वाइज अगर मैं बात करूं तो रेड में जो एक्यूरेट मुझे लगा वो Godox का जो रेड है वो ज़्यादा एक्यूरेट लगा। जो Digitek का जो रेड है वो थोड़ा सा मरून की तरफ जाता हुआ लगा। ब्लू की अगर मैं बात करूँ तो ब्लू का दोनों के जो ब्लूज़ है वो बहुत ही अच्छे और एक्यूरेट है और मुझे इतना ज़्यादा उसमें कोई इश्यू लगा नहीं Digitek में भी या फिर Godox में भी। अब इन दोनों लाइट में Barn डोर्स दिए हुए हैं, तो एक बार देखते हैं कि Barn डोर का अगर आप यूज़ करते हो तो किस तरीके का लाइट क्रिएट होता है। तो आ, मैंने दो फ़ोटोज़ लिए हुए हैं। पहला आप जो देख रहे हो फ़ोटो Godox से लिया हुआ है। Godox का जो Barn डोर है उससे इस तरीके का लाइट कास्ट होता है और ये जो दूसरा फ़ोटो है ये Digitek की लाइट से जो Barn डोर है अगर उसको यूज़ करते हो तो इस तरीके का लाइट कास्ट होता है। दोनों में काफ़ी वेरिएशन है। आ, अब मैं एक चीज़ ये क्लियर कर दूं कि जो बांडोर है वो मैंने एकदम जो मैक्सिमम मैं जितने उनको बंद कर सकता था लाइट पास करने के लिए उतना मैंने किया है। Godox में भी और Digitek में भी दोनों में सिर्फ एक उंगली जा पाए उतना ही स्पेस मैंने रखा था, तो दोनों से इस तरीके का लाइट क्रिएट हो रहा है। एक बार बांडोर को यूज़ करके जो मैंने लाइट ट्रैवल वाला एक जो वीडियो लिया है वो आपको बताता हूँ। तो ये पहला वीडियो जो आप देख रहे हो ये Godox से लिया हुआ है और इसमें बांडोर अगर आप बंद करते हो तो इस तरीके का लाइट शेप आपको मिलेगा। Godox में जो लाइट का लीकेज है, जो साइड से लाइट लीक होती है वो बहुत ही कम है। और जो सेकंड वीडियो आप देख रहे हो, ये वीडियो जो Digitek का बांडोर है उसको मैंने टेस्ट किया है इस वीडियो में। Digitek में साइड से जो लाइट्स है वो बहुत ज़्यादा लीक हो रही है, ऐसा मुझे लगा। सो अब अगर मैं टेस्टिंग को समराइज़ करूँ तो मैं ये कहूँगा कि जो येलो एंड वाइट लाइट का जो एलईडीज़ है उनका अगर मैं टेस्टिंग को समराइज़ करूँ पहले तो उनमें जो Color accuracy है उसमें थोड़ा सा वेरिएशन मुझे लगा Digitek और Godox में। Digitek का जो एलईडीज़ है वो थोड़ा सा येलो की तरफ ज़्यादा टिंट देता है, जबकि Godox का है वो कुछ हद तक Color एक्यूरेट है उस मामले में। और पावर वाइज में अगर बात करूँ तो पावर के हिसाब से अगर देखा जाए तो जो Godox है उसका और Digitek का पावर ऑलमोस्ट सिमिलर है इस इस वाले मोड में। बस जो लाइट का जो कास्टिंग का जो तरीका है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। मतलब कि Godox की जो लाइट है वो सेंटर में थोड़ी सी ज़्यादा कास्ट होती है, Digitek की जो लाइट है वो इवनली स्प्रेड हो जाती है क्योंकि उसमें डायरेक्टली डिफ्यूज़र जो है वो लाइट के ऊपर ही लगाया हुआ है। अब मैं आरजीबी मोड की बात करूँ तो आरजीबी में जो पावर है उसमें थोड़ा सा वेरिएशन है। Godox का जो पावर है वो आरजीबी मोड में Digitek की लाइट से थोड़ा सा ज़्यादा है। और Color accuracy की आरजीबी मोड में अगर मैं बात करूँ तो colour accuracy wise I think दोनों लाइट की जो Color accuracy है वो अच्छी है, बट स्टिल Godox की जो Color accuracy है वो Digitek से थोड़ी सी ज़्यादा है। अब अगर मैं बांडोर्स की बात करूँ तो बांडोर्स में मुझे पर्सनली Godox के बांडोर्स ज़्यादा अच्छे लगे बिकॉज उसमें लाइट लीकेज जो है साइड से वो बहुत ही कम होता है और Godox के जो Barn doors है वो बहुत ही यूज़ में मुझे थोड़े से अच्छे लगे, क्योंकि Digitek के जो Barn doors है वो ओपन और क्लोज़ होने में थोड़ा सा उसमें मुझे दिक्कत आ रही थी और उसका जो लाइट जो कास्ट होता है उससे वो भी मुझे नहीं पसंद आया। तो barn door wise I will go with Godox. So now let's finally discuss कि आपको कौन सा लाइट परचेस करना चाहिए, Digitek का या फिर Godox का। सो Godox जो है build quality wise definitely बहुत ही अच्छा है। इवन इसकी Color accuracy, इसके जो Power है वो भी बहुत ही सफिशिएंट है। अगर आप प्रोफेशनल यूज़ में लेने वाले हो तो डेफिनेटली आपको Godox के साथ जाना चाहिए, because इसकी ड्यूरेबिलिटी और इसकी Color accuracy की वजह से आप इसको बहुत ही लंबे टाइम तक यूज़ कर पाओगे। Digitek की अगर मैं बात करूँ तो Digitek की जो Color accuracy है वो पहले Digitek की जो लाइट्स आती थी उसके कंपेयर में अभी काफ़ी हद तक ज़्यादा है। इवन Digitek को अगर मैं युगनू जैसी कुछ कंपनीज़ के साथ कंपेयर करूँ, युगनू है या फिर Simpex है या वैसी कोई कंपनीज़ के साथ मैं अगर कंपेयर करूँ तो उस ओरिएंटेशन से देखा जाए तो Digitek बहुत ही अच्छी है। प्राइस वाइज अगर मैं बात करूँ तो Digitek की जो प्राइस है वो सिक्स टू सेवन थाउजेंड की है और Godox की जो प्राइस है वो around thirteen to fourteen thousand sell हो रहा है, because उसमें दो ऑप्शन रहते हैं, या तो आप रिमोट के साथ या रिमोट के बगैर इसे परचेस करते हो और उस हिसाब से आपका जो प्राइसिंग है वो भी वेरी करता है। अब प्राइस वाइज तो Digitek जो है वो Godox की प्राइस से बिल्कुल हाफ है, तो उस हिसाब से अगर इसकी build quality को देखा जाए तो I think build quality इसकी सही है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी नहीं है और बहुत ही ज़्यादा ख़राब भी नहीं है। I think Digitek की जो प्राइसिंग है उसके हिसाब से उसका build quality काफ़ी अच्छा है। Color accuracy की मैं अगर बात करूँ तो Digitek की जो Color accuracy है वो Godox के जितनी और Godox के साथ में कंपेयर करने लायक नहीं है, बट स्टिल इस प्राइस रेंज में अगर आप कोई और लाइट को देखने जाओगे तो उस ओरिएंटेशन से अगर आप उस चीज़ को ध्यान में रख के अगर आप सोचोगे तो Digitek का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही अच्छा है, because seven thousand में आपको ऐसी लाइट मिल रही है जिसका जो फीचर्स है, जिसका जो Power है वो बहुत ही अच्छा है। Color accuracy में थोड़ा बहुत गड़बड़ी है और जो Barn doors की अगर मैं बात करूँ तो Barn doors वाइज Godox के जो Barn doors है और Digitek के जो Barn doors है उसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन है। Barn doors Godox के जो है वो यूजेबल है, मेरे हिसाब से Digitek के जो Barn doors है वो यूजेबल नहीं है। तो ओवरऑल मैं ये कहूँगा कि अगर आप प्रोफेशनल वर्क करते हो और अगर आपका काम जो है उसमें किसी भी तरीके का आपको वेरिएशन या लाइट में किसी भी तरीके की एबनॉर्मेलिटी आपको नहीं चाहिए और एक रिलायबल लाइट अगर आप परचेज़ करना चाहते हो तो डेफिनेटली Godox के साथ जाइए। और अगर आप सिर्फ एक सिंपली बजट ऑप्शन देख रहे हो, अगर आपका सिक्स टू सेवन थाउजेंड तक का ही बजट है तो डेफिनेटली आप Digitek के इस लाइट के साथ जा सकते हो, because इसका भी जो रिज़ल्ट है वो मुझे इसके प्राइस के हिसाब से अच्छा लगा है। तो इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, have a good day.